Hello everyone, welcome back to my channel Khana e recipe. आज मैं आप लोगों के लिए मलाई की laddorecipe शेयर करने वाली हूँ। मलाई की लड्डू बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाती है। ये खाने में जितने स्वादिष्ट होती है, इसे बनाना भी उतना आसान होता है। मार्केट में मिलने वाली महंगी malai laddoo आप घर पे ही बहुत ही आसान से बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले एक छोटे से बाउल में केसर के कुछ धागे लेंगे। उसमें हमें दो से तीन बूंद गर्म दूध डालना है। उसे मिक्स करके अलग रख लेंगे। और एक छोटे से बाउल लेंगे, उसमें हमें दो चम्मच विनेगर लेना है और उसमें तीन चम्मच के करीब पानी डाल के मिला लेना है। इसे भी साइड में रख लेंगे। अब डेढ़ लीटर दूध गैस में गर्म होने के लिए रखेंगे। जब दूध में उबाल आने लगे तब इसमें विनेगर मिक्स किया हुआ पानी इसमें धीरे-धीरे डालेंगे। दूध को फाड़ कर हमें छेना निकाल लेना है। एक छलनी में कपड़ा बिछाएंगे और उसमें फटे हुए छेने को छान लेंगे। मैंने यहाँ गाय के दूध का इस्तेमाल किया है, आप कोई सा भी दूध इस्तेमाल कर सकते हैं। अब छेने पर एक से दो बार पानी डाल के अच्छी तरह धो लेंगे ताकि इसका खट्टापन निकल जाए। पोटली को बांध के छलनी के ऊपर ही इसे छोड़ दे। थोड़ी देर के बाद इसे हाथों से दबाते हुए निचोड़ निचोड़ के इसके सारे पानी को बाहर निकाल ले। इसमें हल्का पानी रहने देंगे। अब इसे एक बड़े से थाली में निकाल लेंगे। अब इसे आलू मैशर से धीरे-धीरे दबाते हुए मैश करेंगे। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें और कमेंट्स करके बताएं। अब इसमें हमें दो चम्मच मलाई डालना है। अब मलाई डालकर भी इसे अच्छी तरह मैश कर ले। अगर आप घर पर ही malai laddoo बनाते हैं तो ये बहुत ही कम समय पर और बहुत ही कम सामान पर बन जाती है और ये बहुत ही स्वादिष्ट के साथ साथ हेल्दी भी होती है।
अब हम एक मोटे तले की कढ़ाई लेंगे, उसमें एक लीटर दूध गर्म करने के लिए रखेंगे। दूध को हमें बीच-बीच में चलाते हुए पकाते जाना है। इस टाइम हमें गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और इसे बीच-बीच में चलाते हुए पकाते जाना है। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक दूध आधी से भी कम ना हो जाए। जब दूध गाढ़ी हो जाए तब इसमें चार से पाँच चम्मच चीनी डालें। आप इसमें चीनी कम भी कर सकते हैं। चीनी डालने के बाद इसे लगातार चलाते हुए पकाते जाएंगे। अब इसमें हम मैश किए हुए छेने को डालेंगे। अच्छे से मिक्स करते हुए इसे पकाते जाएंगे। इस टाइम हमें गैस का फ्लेम लो कर देना है। इसे लगातार चलाते हुए पकाते जाएंगे। हमें ध्यान रखना है कि कढ़ाई के तले पे ये चिपके नहीं। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये गाढ़ी ना होने लगे। इसे पकाने में हमें चार से पाँच मिनट का समय लग जाएगा। ये धीरे-धीरे गाढ़ी होने लगेगी या इसका दूध धीरे-धीरे कम होने लगेगा। आप देख सकते हैं ये गाढ़ी हो गई है। इसे हमें इतना ही पकाना है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए कढ़ाई पे ही छोड़ देंगे। आप देख सकते हैं ठंडा होने के बाद इसके थिकनेस और भी अच्छी हो गई है। इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। अब हल्के हाथों से छोटे-छोटे लड्डू बना के तैयार करेंगे। मलाई वाली लड्डू को कोई भी बहुत ही आसान तरीके से बना सकता है। इसी तरह हमें सारे लड्डू बना के तैयार कर लेना है। अब हमने जो केसर वाला दूध भिगो के रखा था उसे लेना है और ऊपर से इसे बूंद बूंद लगा देना है। आप इसके बिना भी इसे बना सकते हैं। इसे लगाने से मार्केट वाला लुक इसमें आ जाता है। अब इसके ऊपर कटे हुए पिस्ताचियो लगा के इसे गार्निश कर सकते हैं। तो देखा आपने कितनी जल्दी और बहुत ही आसान तरीके से हमारा मलाई लड्डू बनके तैयार हो गया। तो इस त्यौहार आप भी इसे घर पे बनाइए और सबके तारीफ़ें पाएँ। तो मिलती हूँ मैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक।